तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, Prince Yuan ने यहाँ पर एक ही साथ कई लोगों के अपर्चर्स खोल दिए थे। अब आगे, अब ये जो सीन हुआ था, अब जो भी जो भी लोग इसे यहाँ पर देखने आए थे कि हम इसे रंगे हाथों पकड़ लेंगे, उनका तो चेहरा बन चुका था। कुछ लोग बस ऐ भी ट्राई करने आए थे, क्या पता अगर खुल गया तो भी अच्छा, नहीं तो फिर बात ही नहीं। अब ये लोग भी बोलते हैं कि हमें भी एक एक स्लॉट रख दो। और इधर सीन शिफ्ट होता है, जूयू को दिखाया जाता है जो कि फिलहाल अपने डिसाइपल्स को कुछ समझा रहा था, और ये भी इस हरकत को सुनता है। इसके कानों में आवाज आती कि zhou Yuan ने एक साथ बारह से ज्यादा डिसाइपल्स के अपर्चर्स को खोल दिया है। अब इसके भी जो डिसाइपल्स बैठे हुए थे एक दूसरे की तरफ देखते हैं, फिर जूयू की तरफ देखते हैं, क्योंकि इनसे जूयू ने कहा था कि zhou Yuan एक फ्रॉड है। अब इसके भी डिसाइपल्स एक दूसरे की तरफ देखकर सोचने लगते हैं कि यार वो फ्रॉड नहीं हो सकता, एक डिसाइपल के साथ फ्रॉड कर सकते हो पर इतने के साथ नहीं। और युवान जो कॉस्ट ले रहा था पर डे का बस तीन जेड ले रहा था, और वही जूयू शायद पांच ले रहा था। पर फिलहाल ये लोग अभी चाहते नहीं है, क्योंकि कुछ भी हो जूयू एक इनर डिसाइपल है। फिर से इनको लेकिन एक आवाज़ सुनने को मिलती है कि zhou Yuan ने कोटा सेट किया है कि वो सौ से ज़्यादा लोगों को एक्सेप्ट करेगा भी नहीं। और यहाँ पर जो इसके डिसाइपल्स थे वो बहाना बनाना शुरू कर देते कि मेरा पेट दर्द कर रहा है, किसी का कुछ और दर्द करने लगता है, और यहाँ से ये निकलने लगते हैं। अब इस सीन को देखकर जूयू को काफ़ी गुस्सा आता है और जूयू भी सोचता है यार क्या किया मैंने, फालतू में जू फैंग के चक्कर में अपने ही कस्टमर्स मैंने कम कर लिए। पर फिर से ये सीरियस हो जाता है कि zhou Yuan तुम्हें तो मैं बताऊंगा। इधर सीन शिफ्ट होता है और शेन वानजिन के निर्देश में बहुत सारे डिसाइपल्स यहाँ पे इकट्ठा हो चुके थे। इवन जो हंड्रेड कोटा था इसमें से नब्बे फील हो चुके थे, तो दस के लिए कुछ डिसाइपल्स एक दूसरे से फाइट करने लगते हैं। और वानजिन दिमाग लगाता है क्योंकि अभी जो बचे डिसाइपल्स थे इनमें से ज़्यादातर सेंगजो कॉन्टिनेंट के थे, और ये बोलता है कि अब बिडिंग लगेगा, जो ज़्यादा देगा हम उसी को हायर करेंगे। कोई चार लगाता है, कोई पाँच, तो कोई छः जेड पीसेस। zhou Yuan भी हंसता है कि यार ये सेन वानजिन ये बिजनेस में काफ़ी सही है। अब ऐसे करके टोटल सौ डिसाइपल्स यहाँ पे हो जाते हैं और वानजिन डिक्लेयर कर देता है कि बस यहाँ पर ये ख़त्म हो चुका है, अब हम किसी को नहीं सेलेक्ट करेंगे। और पहले ही दिन तीन सौ जेड पीसेस मिल जाते हैं और सौ तो jade pieces prince Yuan Shen Wanjin कायोक जियो और बाकियों को बांट देता है कि आप लोगों ने भी काफ़ी अच्छा काम किया। और युवान सोचता है कि यार अब तो खा भी सकता हूँ, वो जो हंड्रेड फ्रेग्रेंस हाउसेस हैं जहाँ पे अच्छे खाने मिलते हैं। फिलहाल ये वापस लौटता है और अपने कमरे में जब एंटर करता है तो यहाँ पर yaoyao एक टेबल पे बैठी हुई थी और उसके चेहरे पर एक सीरियस लुक था और इसके अपोजिट में एक ओल्ड मैन बैठे थे। ओल्ड मैन और yaoyao दोनों के हाथों में जेनेसिस ब्रशेस थे और ऐसा लग रहा था मानो दोनों के अंदर कंपटीशन चल रहा हो। युवान देखता है पर yaoyao जो जेनेसिस रूम्स बना रही थी एकदम मक्खन के जैसा बना रही थी। वैसे ओल्ड मैन भी काफी बेहतरीन थे और ये सोचता है यार ये ओल्ड मैन है कौन। और yaoyao फाइनली कहती है कि आप मुझे हरा नहीं पा रहे हो तो क्यों आप लगातार परसिस्ट करना चाहते हो। ओल्ड मैन फिर भी बोलते हैं कि तुम जूनियर हो, इनको भी थोड़ी शर्म आ रही थी कि यार मैं एक लड़की को नहीं हरा पा रहा हूँ। और yaoyao भी कहती है आप मुझे हरा नहीं पाओगे।
ओल्ड मैन को भी गुस्सा आता है कि जब तुम पैदा नहीं हुई थी तब से मैं जेनेसिस रून सीख रहा हूँ। yaoyao फिर से हंसती है कि आप इतने समय से ट्रेन कर रहे हो फिर भी मुझे हरा नहीं पा रहे हो। एल्डर को गुस्सा तो आ रहा था, पर ये करे तो करे क्या। इस बार तो ओल्ड मैन अपने जेनेसिस की को रिलीज करते हैं। yaoyao फिर से हंसती है कि पहले आप मुझे हरा लो, उसके बाद अपने पावर को दिखाना। युवान दूर से इस सीन को देख रहा था। ओल्ड मैन भी कहते कि तुम्हें मालूम है लिटिल गर्ल मैं कौन हूँ। फिलहाल ओल्ड मैन इससे कहते हैं कि यार तुम्हारी मास्टरी काफी अलग है, तुमने सीखा किससे है। yaoyao बात घुमाने लगती है और ओल्ड मैन हंस के कहते हैं अगर तुम चाहो तो तुम डायरेक्ट इनर डिसाइपल बन सकती हो और सीधा स्पिरिट रून पीक, जो कि जो सात पीक्स हैं उनमें से एक है, वहां पर बस बच्चों को जेनेसिस रून से ही सिखाया जाता है। पर yaoyao सीधा कहती है नॉट इंटरेस्टेड। एल्डर और ज्यादा चौंक जाते हैं कि यार ये लड़की क्या है। ओल्ड मैन फिर से कहते हैं ठीक है जैसा करना है करो, लेकिन अगर कभी भी इंटरेस्ट है तो तुम सीधा स्पिरिट रून पीक पे आ सकती हो। और ये बोलते हैं वहां पर तुम्हें कई सारे एंशिएंट जेनेसिस रून्स मिल जाएंगे। अब ये सुन करके yaoyao थोड़ा सोचती है। इसे याद था कि zhou Yuan को जो सेकेंड सेंट रून है उसे पाने के लिए सेंट जेनेसिस पीक पे जाना है, जो कि सात पीक्स में से एक है। तो फिलहाल ये और कहीं नहीं जा सकती थी। अब ओल्ड मैन की नज़र युवान पे पड़ती है कि आजकल तुम काफ़ी आतंक मचा के रखे हो बेटा, पर मानना पड़ेगा तुम्हारे स्पिरिट सेंसेस भी काफ़ी शार्प है, जो कि तुम दूसरों का भी अपर्चर सेंस कर पा रहे हो। युवान कुछ नहीं कहता है। इसके बाद ओल्ड मैन यहाँ से निकल जाते हैं। अब युवान की yaoyao से बात होती है और yaoyao बताती है अंगड़ाइयाँ लेते हुए कि मैं अपना जेनेसिस रून प्रैक्टिस कर रही थी, तभी ओल्ड मैन अचानक से आ गया था और कह रहा था कि मैं तुम्हारा टीचर बनना चाहता हूँ, पर मैंने मना कर दिया। कंपटीशन हुआ और वो हरा भी नहीं पाए। फिलहाल इनकी बातें खत्म होती है और युवान कहते हैं चलो हम चलते हैं फिर से हंड्रेड फ्रेगरेंसेस हाउस। yaoyao को ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता है, पर टुनटुन काफ़ी एक्साइटेड था। इधर समय बीतते जाता है और युवान लगातार लोगों के अपर्चर्स को अनब्लॉक करते रहता है। अब बहुत सारे डिसाइपल्स जो कि युवान को नीचा दिखाते थे वो भी हैरान थे कि यार ये जो नए डिसाइपल्स हैं, मतलब जो युवान के अंदर में ट्रेन कर रहे हैं, उनके मेरिडियंस जल्दी जल्दी खुल रहे हैं और कहीं ये लोग पीछे ना हो जाए। और जू उसके पास तो बस दस बारह डिसाइपल्स ही बचे थे और वहीं कई सारे इनर डिसाइपल्स उनके अंदर भी zhou Yuan का नाम अब चलने लगा था। जू ये काफ़ी निराश दिख रहा था क्योंकि बस दस बारह डिसाइपल, कमाई भी कम हो चुकी थी, नाम भी गिर चुका था। और जू फेंग इससे कहता है कि एल्डर ब्रदर हम ऐसे थोड़ी चल सकते हैं, कुछ तो करना पड़ेगा। जू ये कुछ बोलता तो नहीं है फिलहाल, पर इसके मन में कुछ तो चल रहा था और फाइनली मन में सोचता है कि एक आउटर डिसाइपल मेरे जैसे इनर डिसाइपल्स को ये सप्रेस करना चाहता है, अब इसे सबक सिखाना ही पड़ेगा। जू यहाँ से बाहर निकलता है और जो एल्डर चैन युवान थे उनके चैम्बर में जाता है। चैन युवान भी स्माइल करते हैं कि लगता है अब तुम सह नहीं पा रहे हो।
जुयू काफ़ी होशियार बंदा था, ये 2000 जेड पीसेस चैन युआन को देता है और चैन युआन भी कहते हैं हाँ इस बार के जो बच्चे हैं इनके अंदर वो डिसिप्लिन नहीं है। और ये जुयू से कहते हैं तुम करना क्या चाहते हो, लेकिन एक चीज़ याद रखना, वो लड़का थोड़ा एरोगेंट है पर वो कोई रूल नहीं तोड़ रहा है। और ये कुछ दूसरे रूल की बात करता है कि एक बंदा बस एक ही जेनेसिस टेक्निक शायद सिखा सकता है। और शायद ये कुछ सोच रहा था कि इथेरियल फॉर्म टेक्निक में मैं उसे कम्पीट करूंगा, जो जीतेगा वही उस टेक्निक को सिखा सकता है। कहने का मतलब ये है इथेरियल फॉर्म टेक्निक एक ही बंदा सिखा सकता है, हम दो नहीं सिखा सकते, ये भी ऐसा रूल है। चेन युआन भी कहते हैं फिर ये सही है कि तुम दोनों का फाइट इथेरियल फॉर्म टेक्निक पे होगा, क्योंकि जू यू ये जो टेक्निक है इसे दो साल से सीख रहा है, तो जाओ युआन चलो फर्स्ट लेवल पे है भी तो क्या ही कर लेगा। चेन युआन मान जाते हैं और कहते हैं ठीक है, पाँच दिनों के बाद मैं तुम दोनों का कंपटीशन रख देता हूँ, जो भी जीतेगा अब बस वही इथेरियल फॉर्म टेक्निक सिखाएगा लोगों को। और इस समय जुयू सोचता है कि जाओ युआन और जाओ युआन, बस तुम मेरे से फाइट करो, मैं तुम्हें बताऊंगा कि मृत्यु के साथ कैसे खेला जाता है। अब ये जो न्यूज़ था ये भी धीरे धीरे चारों तरफ फैलने लगता है कि जेनेसिस टेक्निक का कंपटीशन होने वाला है इथेरियल फॉर्म टेक्निक का, zhou Yuan versus Zhu You. पर लोग भी अब थोड़ा सोचने लगते हैं यार जू यू थोड़ा सीनियर है, दो साल से टेक्निक प्रैक्टिस कर रहा है, ये सही तो नहीं है, ये बंदा सच में काफ़ी सेमलेस है। और वहीं Prince Yuan उसने बस वो टेक्निक एक महीने से थोड़ा ज़्यादा समय तक ही अभी सीखा था। अब ये जो न्यूज़ था zhou Yuan के भी कानों तक पहुंच चुका था। गु होंगी ये भी थोड़ी चिंतित थी और ये गुस्से में कहती यार ये जू यू ये सच में काफ़ी अलग ही इंसान है। युवान भी हंस रहा था यार वैसे भी ये मेरे आंखों का कांटा है, निपटा ही देते। और होंगी इससे पूछती कि तुम करने क्या वाले हो? युवान कहता यार वो फाइट करना ही चाहता है तो करने में क्या दिक्कत है, इसे पता था ऐसा कुछ होने वाला है तो ये भी प्रिपेयर्ड था। होंगी भी स्माइल करती यार इस बंदे के अंदर डर नाम की चीज़ नहीं है। और होंगी इसे बताती है कि शायद मैंने जब लास्ट बार सुना था तो जुयू ने इकतालीस अपर्चर अनब्लॉक किए थे, मे भी शायद वो छिपा रहा होगा। युवान सोचता है शायद वो ज़्यादा ही छिपा रहा है, तभी तो मेरे से फाइट करना चाहता है। फिलहाल युवान इन बच्चों को ट्रेन कर रहा था। इसके बाद ये अपने कमरे में जाता है और यहाँ पर फिर से वो ग्रे एल्डर इसे दिखाई देते हैं। अभी भी ये yaoyao के साथ फिर से मैच खेल रहे थे जेनेसिस रून्स का। एल्डर फिर से हार जाते हैं और yaoyao से कहते हैं कि मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ और तुम्हारी जेनेसिस की मास्टरी ये सच में इतनी कम एज में इतने हाई लेवल पे, और अगर तुम्हारा स्पिरिट का पावर बढ़ा तो तुम्हारे फ्यूचर गजब ही होंगे। पर yaoyao के चेहरे पर कोई भी वो एक्सप्रेशन नहीं था कि मैं आपको ज्वाइन करना चाहती हूँ। अब yaoyao इनसे कहती शायद जो वो आउटर माउंटेन है उसके आप एक एल्डर हो, है ना? एल्डर चौंक जाते हैं कि तुम्हें कैसे पता। yaoyao कहती है मुझे मालूम है क्योंकि हर एक मैटर वो एल्डर चैन युआन हैंडल करते हैं, उनके अलावा दो और एल्डर हैं पर वो इस मैटर्स में पढ़ते नहीं, तो शायद आप उनमें से एक हो क्योंकि उनमें से एक जेनेसिस रून का मास्टर भी है। अब ये बोलते हैं कि हाँ मैं वही हूँ और मेरा नाम जोंग मिंग है। अब yaoyao कहती है अगर आप आउटर माउंटेन के एल्डर हो तो जो चैन युआन चीज़ें करते हैं लगातार zhou Yuan को टारगेट करते हैं, आपने उसे हैंडल क्यों नहीं किया? एल्डर भी हंसते हैं क्या तुम्हें कंप्लेन करना है? एल्डर कहते हैं देखो इस बच्चे ने भी तो मैच एक्सेप्ट कर लिया, ये चाहता तो नहीं स्वीकार करता। युवान हंसता है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मैच से, बस उसके कुछ रूल्स होने चाहिए, यानी कि मैच फेयर होना चाहिए।
युवान कहता है कि अगर जेनेसिस की पे मैच होगा तो मैं तो हार जाऊंगा, लेकिन अगर केवल इथेरियल फॉर्म टेक्निक पे होगा तो इतना आसान भी नहीं मुझे हराना। और यहाँ पर एक कंपटीशन भी तो उसी के लिए हो रहा है। जोंगमिंग इसकी बात से प्रभावित होते हैं और कहते हैं मुझे नहीं पता कि तुम्हारा कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है, पर टेंशन मत लो, रूल्स का मैं देख लूंगा और इस मैच को मैं खुद देखूंगा। और ये कहते हैं मुझे ऐसा लगता है कि तुम दोनों की वजह से हमारा कांगजुआन सेक्ट अब काफ़ी लाइवली होने वाला है। और यहाँ से ये निकल जाते हैं। yaoyao भी थोड़ी चिंतित थी, दिखाती तो नहीं है, पर युवान से पूछती है क्या तुम जीत जाओगे? युवान कहता है यार अभी टाइम है तीन चार दिन, मैं फिर से इथेरियल फॉर्म टेक्निक पर ज़्यादा फोकस करूंगा और उस जू को इस बार अच्छे से सरप्राइज करता हूँ। इधर सीन शिफ्ट होता है और लू फैंग को दिखाया जाता है। यह फिलहाल कल्टीवेट कर रहा था और अचानक से अपनी आंखें खोलता है और सामने में इसके ब्लू रोब्स में एक बंदा था, इसका नाम यांग जियो था और ये थर्ड रैंक पे था, जो टॉप टेन डिसाइपल्स थे आउटर माउंटेन के। और यांग जियो इसको यही बात बताता है, यार तुमने सुना वो जाओ युवान वो जू फैंग के बड़े भाई से कम्पीट करने वाला है, वो भी इथेरियल फॉर्म टेक्निक में। लू फैंग भी हंसता है कि वो कुछ अपने को ज़्यादा समझ रहा है और यांग जियो जानबूझ के मजे ले रहा था क्योंकि इसे मालूम था लू फैंग होंगी को पसंद करता है और होंगी आजकल उस जाओ युवान के साथ ज़्यादा रहती और लू फैंग का भी मानना यही था कि जू यू जीत जाएगा। और इधर Prince Yuan ने जो ट्रेनिंग बच्चों को ये देता था वो होल्ड पे कर दिया था और खुद पे फोकस कर रहा था। हालांकि यहाँ पे जो डिसाइपल्स थे उन्हें होंगी वगैरह थोड़ा बहुत गाइड करते रहती थी। होंगी फिलहाल युवान से बातें कर रही थी और युवान भी कहता है यार मुझे भी अब फोकस करना ही पड़ेगा। और होंगी कहती है अगर तुम चाहो तो जूयू को मैं रोक सकती हूँ अपने एंसेस्टर से बोल के, पर युवान फिलहाल इसे मना कर देता है। युवान इसके मजे लेता है कि यार तुम्हें ये चीज़ें तो पसंद नहीं है ना। होंगी थोड़ा सा ब्लश करने लगती है और कहती है मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं तुमसे इथेरियल फॉर्म टेक्निक सीख रही हूँ और तुमने मुझे प्रॉमिस भी किया है कि तुम मुझे इथेरियल फॉर्म टेक्निक के सेकंड लेवल तक पहुंचा दोगे और मैं नहीं चाहती हूँ कि कोई बीच में डिस्टर्ब करे। युवान फिलहाल इसे thanks बोलता है पर कहता है इसकी जरूरत नहीं है। होंगी भी फिलहाल यहाँ से निकल जाती है और धीरे धीरे पाँच दिन अब खत्म ही हो चुके थे और सभी डिसाइपल्स एक माउंटेन के पास में अब इकट्ठा होने शुरू हो चुके थे। आज ही का दिन था जब zhou Yuan वर्सेस जू यू का मैच होने वाला था और कई सारे डिसाइपल्स को लेकर यहाँ पे लू फैंग भी पहुंचता है, यानी एक तरह से इसके ये फॉलोअर्स थे। थोड़ी दूर पे गु होंगी और वो लड़की हान की शुई भी खड़ी थी और की शुई मजे लेती है गु होंगी से कह के यार वो लू फैंग वो हमारी तरफ ही देख रहा है। अब ये सुन करके होंगी लू फैंग की तरफ देखकर बस एक स्माइल देती है, उसके बाद अपनी नजरें हटा लेती है। समय बीतता है और सभी डिसाइपल्स अब इकट्ठा हो चुके थे। जू यू फाइनली ये पहुंच जाता है। इसके पीछे में जाओ युवान yaoyao वगैरह भी अब इधर आ चुके थे। चेन युवान यहाँ पे माउंटेन के टॉप पे बैठे थे और बोलते हैं कि तुम्हें रूल्स तो पता ही है, जो हारेगा वो फिर इथेरियल फॉर्म टेक्निक किसी को सिखा नहीं सकता। जूयू कहता है मेरे को तो कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, पर Prince Yuan ये कुछ बोलता नहीं है। चेन युवान को लगता है यार ये बंदा सच में कितना एरोगेंट है, बाद में रोएगा। अब ये बोलने वाला था कि मैच शुरू करो, तभी बीच में एक एल्डर की आवाज आती है। चेन युवान हैरान था कि ये कैसे आ गए यहाँ पे और ये कहता है एल्डर जोंगमिंग आप।
मुझे नहीं पता था कि आप आ रहे हो, और पता होता तो मैं खुद आपको रिसीव करने आता। जोंगमिंग भी कहते हैं, तुमने मुझे बताया था कि ऐसा मैच तुमने रखा है। चेन युआन के पसीने छूटने लगते और ये फिलहाल कुछ बोलता नहीं। और जोंगमिंग कहते हैं, इस मैच को मैं देखूंगा। जूयू ये चौंक जाता है कि यार अगर मैं कुछ गड़बड़ भी किया तो मैं डिस्क्वालीफाइड हूँ। zhou Yuan भी जोंगमिंग को ग्रीट करता है और जोंगमिंग कहते हैं, क्योंकि इथेरियल फॉर्म टेक्निक स्पीड और न्यूट्रलाइजेशन पावर पे डिपेंड करता है, तो यही दोनों चीज़ें तुम यूज़ कर सकते हो। और फिलहाल ये एल्डर पूरे माउंटेन को अपने जेनेसिस की से ढक लेते हैं और जोंगमिंग कहते हैं, कोई और टेक्निक यूज़ किए तो मुझे पता चल जाएगा, तो फिलहाल तुम अपने बॉडी को यूज़ कर सकते हो अगर सामने वाला कोई अटैक करता है तो, और उसके लिए तुम्हें बस अपना इथेरियल फॉर्म यूज़ करना है उस अटैक को न्यूट्रलाइज करने के लिए। और एक लेयर था जिसके ऊपर इन दोनों को पहुंचना था, मतलब दोनों में से जो जल्दी पहुंचेगा वो ज़्यादा कैपेबल है, और उसके लिए आप इथेरियल फॉर्म टेक्निक का स्पीड वाला पार्ट यूज़ कर सकते हो। और ये बोलते हैं यही रूल है, क्या तुम दोनों को कोई ऑब्जेक्शन है? दोनों ना, नहीं में सर हिलाते हैं और फिलहाल मैच अब शुरू हो जाता है। अब दोनों पीक पे बढ़ने से पहले जुयू ज्ञान देता है कि तुम सही बंदे हो, पर तुमने गलत आदमी से पंगा ले लिया है। युवान भी हंसता है कि इनको बचा के रखो, पहले पीक की तरफ कौन पहुंचता है उसके बाद हम डिसाइड करेंगे। हालांकि पीक पर जाने का रास्ता थोड़ा कठिन था क्योंकि ये जो एल्डर जोंग मिंग थे इनके एयर का एक प्रेशर चारों तरफ फैल रहा था, और जैसे ही उस रेस्ट्रिक्शन वाले एरिया में दोनों पहुंचते हैं इनका स्पीड काफी स्लो हो जाता है। zhou Yuan और जायू एक साथ चिल्लाते हैं इथीरियल फॉर्म, और इनकी स्पीड क्या ही खतरनाक बढ़ती है, लाइटनिंग के समान ये आगे बढ़ने लगते हैं। लू फेंग को फर्क नहीं पड़ता है, इसके हिसाब से स्पीड अभी भी काफी नहीं है। यांग जियो जो कि इसके बगल में था ये इससे पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कौन जीतेगा? लू फेंग कहता है अब ये डिपेंड करेगा कि जूयू ये अपने कितने पावर को छिपा के रखा है, यानी जो हमें भी नहीं पता है। अब हवा में कई सारे वो तलवार ऐसे उड़ के इन दोनों की तरफ आते रहते हैं और ये दोनों इथेरियल फॉर्म से इसे डॉज करते हुए आगे बढ़ रहे थे और आधा दूरी ये दोनों पहुंच चुके थे और आसपास ही थे। जूयू इसकी आंखों में एक चमक आती है कि अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि हमारे बीच में डिफरेंस क्या है। और अचानक से इसके बॉडी में जो अपर्चर्स थे वो बढ़ना शुरू होते हैं, यानी पहले ये तीस ही चमक रहे थे, अब ये पैंतालीस चमकने लगते हैं और ज़्यादा अपर्चर्स चमकते तो इसका स्पीड भी बढ़ जाता है और इसकी बॉडी पर वो जो धुंध दिख रहा था वो ज़्यादा हो जाता है और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता है। रास्ते में इसे कई सारे वो जेनेसिस की के चाकू मिल रहे थे पर उन्हें ये डॉज करते हुए आगे बढ़ने लगता है। लोग भी यही कहते हैं यार इस बंदे ने सच में अपने स्ट्रेंथ को छिपा के रखा था। होंग ही ये थोड़ा सा निराश हो जाती। इसके बगल में जो वो लड़की खड़ी थी हांग की शुई, वो भी कहती है युवान शायद अब हार चुका है। जू फेंग काफी खुश था कि ये लड़का काफी एरोगेंटली एक्ट कर रहा था, अब आएगा ना मजा। जोंगमिंग भी जूयू की तरफ देखते हैं कि इसके अपर्चर्स ज्यादा ही हैं, शायद युवान इसको कैचअप ना कर पाए। लोग अपने डिसीजंस बनाने लगते हैं कि युवान हार चुका है, पर तभी ये फील करते हैं कि Prince Yuan इसका भी स्पीड क्यों बढ़ने लगा है, पर धीरे धीरे बढ़ रहा था और युवान का स्पीड स्टेबल था, मतलब एक स्पीड पेस के हिसाब से बढ़ रहा था। युवान अपने अपर्चर्स को एक एक करके अनब्लॉक कर रहा था और इसका यही मतलब होता है कि इसका जो कंट्रोल्स था अपने अपर्चर्स पर काफी बेहतरीन था। जोंगमिंग समझ जाते हैं कि युवान ने अपने अपर्चर्स अभी कुछ समय पहले अनब्लॉक किए हैं, तो इन्हें ये एक एक करके लिंक कर रहा है और जैसे जैसे ये लिंक हो रहे हैं इसका स्पीड बढ़ते जा रहा है।
और पलक झपकते अब तिरालीस अपर्चर्स इसके भी चमक उठते हैं और ये अभी भी बढ़ रहे थे। धीरे धीरे ये अड़तालीस पे पहुंच जाते हैं, जो कि जूयू से भी ज्यादा थे। और zhou Yuan एक बार फिर से जूयू के आसपास यानी इसको कैचअप कर लेता है। जूयू हंसता है, अभी भी ये कुछ कदम आगे था कि zhou Yuan तुम्हें क्या लगता है कि पैंतालीस अपर्चर ही मेरी लिमिट है। और फिर से इसके अपर्चर्स की संख्या बढ़ने लगती है, बढ़ते बढ़ते ये चौवन पे पहुंच जाती है और इसका स्पीड फिर से बढ़ जाता है। वहीं zhou Yuan के भी अपर्चर्स अब पचास तक पहुंच चुके थे। कंपटीशन नेक टू नेक का चल रहा था। ये अपने पूरे अपर्चर्स को अभी खोलना नहीं चाहता था, वो जो सेवन पीक फाउंटेन का कंपटीशन था उसमें रिलीज करने वाला था, पर युवान ने इसे मजबूर कर दिया था। और फिलहाल ये एक पिल भी खाता है और जैसे ये पिल को खाता है इसके पेट में एक अलग ही आग सा उठता है और इसे लेवल ब्रेकर पिल कहा जाता है। हालांकि इसके कुछ नुकसान भी होंगे, पर फिलहाल इसे बस जीतना था। अब जूयू के जो इथेरियल फॉर्म टेक्निक के अपर्चर्स थे ये साठ पे पहुंच जाते हैं। क्राउड को लगता है अब ये होपलेस हो चुका है, अब युवान इसके साथ कम्पीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि जूयू का जो मास्टरी था वो सेकंड लेवल के करीब पहुंच रहा था। सेन वानजिन ये फील करता है कि यार जूयू ने शायद कोई स्टीरोइड्स खाया है, मतलब दवाई खाया है। yaoyao ये थोड़ी सीरियस थी क्योंकि इसे हर एक चीज पता चलता था। जोंगमिंग ये भी कुछ डिटेक्ट करते हैं, ये अपने हाथ को आगे बढ़ाने ही वाले थे तभी एक आवाज सुनते हैं और युवान की तरफ देखते हैं और ये फील करते हैं कि युवान के अंदर जो जेनेसिस की है वो अचानक से थोड़ा सा वाइब्रेट कर रहा है, मतलब ये लड़का अभी भी गिव अप नहीं करना चाहता है, तो ये रुक जाते हैं। युवान का जो पेन था, इसके स्पिरिट में एक पेन हो रहा था, ये काफी बढ़ते जाता है। इसका एक ही मतलब था, इसका जो स्पिरिट लेवल था वो इल्यूजनरी लेवल से के पीक से उठकर अब कॉर्पोरियल स्टेज की तरफ बढ़ रहा था। ये चाहता तो इसे कब का शायद ब्रेक थ्रू कर लिया होता, पर इसने इसे अभी तक सप्रेस करके रखा था। zhou Yuan इसके सेंसेस और ज्यादा बढ़ जाते हैं। इवन जू यू इसके आसपास जो मिस्ट था उसको भी अब ये सेंस कर सकता था, यानी आर पार देख सकता था और देख भी सकता था कि जू यू के आसपास एक रेड मिस्ट है, यानी कोई पिल इसने खाया होगा। युवान हैरान था, यार मैं ये कैसे सेंस कर पा रहा हूँ, क्या ये सच में मैं कॉर्पोरियल स्टेज में पहुंच चुका हूँ? ये तुरंत ही अब अपने डिकोडर सेंटर को एक्टिवेट करता है। फिलहाल ये अपने बॉडी को स्कैन करता है और पलक झपकते ये और भी ज्यादा अपने बॉडी में जो अपर्चर्स थे उन्हें देख सकता था। टोटल अभी तक इसके बॉडी में अंठावन अपर्चर्स ब्लॉक अनब्लॉक हो चुके थे, चौदह और इसे दिख रहे थे। अगर इन्हें ये कनेक्ट कर लिया तो टोटल बहत्तर हो जाएंगे, यानी कि ये इथेरियल फॉर्म टेक्निक के सेकंड लेवल पे पहुंच जाएगा। हालांकि इन्हें एक एक करके अनब्लॉक करना ज़्यादा सेफ होता है, पर फिलहाल इसके पास कोई चॉइस नहीं था और ये संभव इसलिए हो रहा था क्योंकि इसका स्पिरिट का लेवल बढ़ गया था। अब ये जेनेसिस की को उन अपर्चर्स की तरफ काफ़ी तेजी से भेजता है और ये चौदह अपर्चर्स एक साथ एक धागे में मानो कनेक्ट हो गए हों और उन अंठावन अपर्चर्स से जुड़ने लगते हैं। और ये मन में कहता है, जू यू अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि सेकंड लेवल क्या चीज़ होती है। zhou Yuan की बॉडी अब ये धीरे धीरे इथेरियलाइज होने लगती है, मतलब पूरी तरह से धुंध से ढक जाता है। लोग भी हैरान थे कि यार zhou Yuan की पूरी बॉडी ये भाप में बदल चुकी है और इसके लिए तो बंदे को सेकंड लेवल पे होना चाहिए। कई लोग चिल्लाते हैं, माय गॉड। हांग क्यूशुई ये तो अपने मुंह को ढक लेती है। होंगी इसके आंखों में एक इमोशन था। यांग जियू भी कहता है, यार ये बंदा लू फैन ये भी पहली बार अपनी आंखें सिकोड़ने लगा था, क्योंकि अब वो वाला जो zhou Yuan था इसे एक डेंजर वाला फीलिंग दे रहा था।
और युवान की जो स्पीड थी, क्या ही बोलूं मैं इसके बारे में। अब ये जो जेनेसिस नाइफ्स थी यानी तलवारें, ये युवान के आर पार निकल जाती थी और युवान तेजी से आगे बढ़ता और पलक झपकती जो जुयू और इसके बीच का गैप था ये इसे कम करने लगा था। जुयू भी देखता है, इसका मानो हार्ट बीट स्किप हो जाता है। ये समझ चुका था कि युवान ने बहत्तर अपर्चर्स अनब्लॉक कर लिए हैं, सेकंड लेवल पर ये पहुंच चुका है, पर इसे समझ में नहीं आता है कि कैसे। इससे लगता है कि शायद कोई ट्रिक होगा। फिलहाल जो पीक था माउंटेन का ये काफी करीब था, तो ये उस पर फोकस करता है। अगर नहीं पहुंच पाया तो ये मजाक का पात्र बनेगा। अब जो पीक से गैप था ये कम करने लगता है, सौ फीट, साठ फीट, दस फीट तक आ जाता है। ये खुश था कि अब तो मैं जीत चुका हूँ, क्योंकि दस फीट युवान थोड़ा पीछे है। पर जैसे ही ये पीक के करीब था, एक पियर्सिंग साउंड इसको सुनने को मिलता है और जो पीछे से बंदा आ रहा था यानी युवान पलक झपकते बादलों के समान इसके आर पार निकल जाता है। जुयू चिल्लाता है नो, पर अब करे तो करे क्या। और zhou Yuan अब माउंटेन पीक पर पहुंच चुका था। फिर से इसकी बॉडी नॉर्मल में बदल जाती है। चैन युवान इनका तो चेहरा अगली हो चुका था, इन्हें भी नहीं लगा था कि Prince Yuan ये बैटल जीत जाएगा। हांकी शुई ये भी कहती है यार ये बंदा सच में अमेजिंग है, क्योंकि बात ऐसी थी इनर माउंटेन से कभी भी आउटर माउंटेन वाला बंदा बैटल नहीं जीता था, ये पहली बार हो रहा था। जोंगमिंग फाइनली विनर को घोषित कर देते कि विनर zhou Yuan है और आज से zhou Yuan के पास ये अधिकार है, इथेरियल फॉर्म टेक्निक बस यही सिखा सकता है, मतलब इंस्ट्रक्टर यही होगा। और ये जुयू से कहते हैं कि तुम अब इनर माउंटेन्स लौट जाओ। यंग जियो भी कहता है इधर कि अगर मेरी युवान से फाइट हो तो उसकी स्पीड मेरे लिए थोड़ा परेशानी बन सकती। लू फेंग कुछ नहीं बोलता है। ये फिलहाल होंगी की तरफ देख रहा था, जो कि फिलहाल zhou Yuan की तरफ एक स्माइल से देख रही थी और इसको काफी गुस्सा आ रहा था। इसने बहुत मेथड्स ट्राई किए थे होंगी के करीब जाने का, पर होंगी उसके अंदर इसके लिए कोई फीलिंग नहीं था। पर इसे यह भी नहीं पता था कि होंगी क्या इंटरेस्टेड है Prince Yuan में। और ये मन में सोचता है कि युवान कुछ चीज़ों में तुम्हें नहीं पढ़ना चाहिए, उनमें से एक होंगी ही है। मैच खत्म हो चुका था और युवान का नाम अब ये आउटर माउंटेन्स में फेमस हो चुका था। समय बीतता है और युवान यहाँ पर हिडन स्क्रिप्चर पवेलियन फिर से पहुंचता है। इसे एक रूम में मिल चुका था जहां पर ये बच्चों को पढ़ा सकता था, और क्योंकि युवान का अब जो स्पिरिट था वो कॉर्पोरियल स्टेज में पहुंच चुका था, तो बच्चों के यानी अपने फेलो स्टूडेंट्स के अपर्चर्स को अनब्लॉक करना ये और भी आसान हो चुका था। और फिलहाल इनके अपर्चर्स एक बार फिर से अनब्लॉक करने के बाद ये यहाँ का क्लास खत्म करता है। ज़्यादातर डिसाइपल्स यहाँ से निकल चुके थे, बस बची थी तो गु होंगी। और ये कहती है यार सभी ने आज अपर्चर्स अनब्लॉक किए सिवाय मेरे। युवान इससे कहता है कि तुम फर्स्ट लेवल पे पहुंच चुकी हो तो तुम्हारा अब अपर्चर्स अनब्लॉक करना ये थोड़ा कठिन हो जाएगा। होंगी कहती है पर तुमने मुझे प्रॉमिस किया था, और चेहरा थोड़ा इमोशनल बना के बोलती है। युवान भी बोलता है एक्टिंग तो करना तुम छोड़ ही दो। होंगी हंसती है और कहती है अगर तुमने अपना प्रॉमिस तोड़ा तो तुम्हें मालूम है ना। उसके बाद ये हंसने लगती है। युवान कहते हैं फिलहाल तो नहीं, पर मैं तुम्हें कुछ स्पेशल सर्विसेज दूंगा। होंगी हंसती है ठीक है फिर। और फिलहाल युवान यहाँ से हिडन स्क्रिप्चर पवेलियन के उस हॉल में जाता है जहाँ पर वो टेक्निक थी नाइन ड्रैगन वाली, क्योंकि फिलहाल कांगजुआन सेक्ट आए हुए दो महीने बीत चुके थे और एक महीने बाद पीक सेरेमनी का कॉम्पिटिशन था।
होंगी भी इसे फॉलो करती है। और ये जो टेक्निक था नाइन ड्रैगन कैनन, इसे एक दिन में उठाने का, एक दिन मतलब पाँच दिन के लिए शायद ये मिलता है, उसके लिए 600 जेड पीसेस देने पड़ते हैं। और क्योंकि ये हाई ग्रेड का लिटिल हेवन टेक्निक था तो युवान के लिए काफ़ी अच्छा था। होंगी भी सरप्राइज थे कि तुम्हें मालूम है कि ये टेक्निक सच में काफ़ी डिफिकल्ट है। इवन जो इनर डिसाइपल्स हैं वो भी इनमें से मतलब इस टेक्निक को बहुत कम ही मास्टर कर पाते हैं। दोनों यहाँ से बाहर निकल रहे थे और सामने में इन्हें लू फेंग मिलता है और इन दोनों को साथ में जाते हुए देखता है तो उसके अंदर की आग फिर से भड़क उठती है। पहले तो ये होंगी को एक अच्छा सा स्माइल देता है। होंगी समझ रही थी, ये बस हाँ में सर हिलाती है, पर ये युवान की तरफ देखता भी नहीं है। और उसके पास भी एक स्क्रॉल था, शायद ये कोई मेथड लेके यहाँ से निकल रहा था। युवान भी काउंटर पे पहुंच चुका था। मिडिल एज मैन भी हैरान थे कि तुम्हें नाइन ड्रैगन कैनन सीखना है। फिलहाल इसे लेने के बाद युवान अपने रास्ते चला जाता है और होंगी अपने रास्ते। पर युवान जब वॉक कर रहा था तो अचानक से रुक जाता है क्योंकि सामने में इसके एक बंदा खड़ा था और ये था लू फैंग। और ये कहता है एक एरी वॉइस में कि जाओ युवान, तुम्हें क्या लगता है एक इनर माउंटेन वाले बंदे को हरा के तुम्हारे पास इतना दम आ गया है कि तुम मुझे इग्नोर करके जा सकते हो। स्टोरी यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए वीडियो के साथ।